मैं भारत को भारतियता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ अगर आपके शुरीग में वाथ से संबंदित कोई भी रोग हो गया तो ये मैथी ही सबसे अच्छी होता है वाग से संबन्दित रोग, गुरगे दुखना ये वाग करोगे, ये टाच दुखना वाग करोगे, एडी में दुखना ये वाग करोगे, हट्डियों में जॉइंट्स में दुखना ये वाग करोगे, कंदे में दुखना वाग करोगे, मन के कातरास वाग करोगे ये सबी बात के रोक्षी सबसे अच्छी आउशनी यही है मैंती का दाना खाने का तरीका मैंने बता दिया एक चमश रात को एक गिलास पानी में डालिए सुझा उटकर वो पानी बीना है पीछे से मैंती दाना चबा-चबाते खाने इसी मैती दाने से और भी एक रोक्षी कोड़ा है वो रोक्या है रत के अंदर अभी थोड़ी दे पहले में बात करना तो मैं कॉलेस्ट्रॉल बढ़ गया हो तो इसी मैती के दानी की ताकत है जो कॉलेस्ट्रॉल को कम करता है माने आपने बहुत दिन डालडा खाया है और बहुत दिन सोयाबीन तेल खाया और बहुत दिन रिफाइन तेल खाया तो थोड़े दिन अब मेंधी का दाना खा लो तो आगे की दिन्बगी ठीद रहे जितने दुश्परिणाम हुए है डालडा खाने से रिफाइन तेल खाने स उन सब को बाहर विकालने की ताकत इसमें है मैथी के दाली में रख्ट के अंदर कॉलेस्ट्रॉल जो खराब कॉलेस्ट्रॉल है जिसको NDL कहते हैं उसको कम करने की शब से जादा शक्ती मैथी के दाली में है तो मैथी का दाना उस रोग में भी काम आता है और इक बीमारी में मैती का दाना काम आता और वो बीमारी है थाइब्छण Agusa हो गया जिनको भी रख्त का दबाओं उचा हो गया उनको कहिंए मैती का दाना काओ 10-15 दिन में ही रख्त का दाना सावान नी हो जाता बिल्कुल नहीं करता अगर वायू का रोग आपको है तो मेति का दाना बुल-बुल गरम नहीं करता जिनको स्वस्थ है शरीब उनको गरम करेगा लेकिन जिनको वायू का रोग है उनके लिए तो वो सबसे अच्छी और शदी है मेति का दाना शरीब का ट्राइब इस्ट्राइट कम करने के लिए मेति का दाना शुगर कम करने के लिए मेति का दाना यूट्रस डिस्प्लेस्मेंट ठीक करने के लिए मेति का दाना ऐसे ऐसे मैंने 44 रोगों में अеловियो कीय है मैंठी की बाना सबीर और मैं इसके बहुत अच्छे पारुब महित्यानी का पानी यारा है ते नहों तो नहीं गंटे तक नहीं एक गंटे बाद महित्याना पीने के खाने के गंटे बाद कुछ भी खा पी सकते थे चाय ना पियें तो अच्छा, क्योंकि चाय और मेथी दाने की दुश्मनी है, मेथी दाना और चाय की दुश्मनी है, तो आप बुलेंगे चाय की जगे क्या पिये है, दूद पीलो, दूद और मेथी दाने की दुश्मनी है, दूद की जगे ताक पीलो, ताक और मेथी दाने क करता है तो मैधिन आने का आप तभी भी जीवन में उत्लोग करिए बहुत अच्छे पढ़ना हो और आप बोलेंगे जी हम तो सब बीमारियों से मुक्त हैं स्वस्त हैं तो क्या हम ले सकते हैं आपकी चाहें तो ले सकते हैं पीच पीच में थोड़े दिन छोड़ जो कोई सब्सक्राइब को स्वस्त व्यक्ति भी खा सकता है लेकिन बीच-वीच में छोड़ कर लगातार उसे नहीं खाना चाहिए लगातार उसी को खाना चाहिए जिसको बीमारी ठीक है अब इस मेधिन आने के कुछ और उप्योग मीं बता रहेता हुआ बहुत अद्वुत है अब भी उसे बना सकते हैं वह एसी चाहों में सावली शाहिद मराती में के वहां उसको सूखने को डाल दीजे तीन दिन में वो सूख के तयार हो जाएगा अब ले सकते हैं बाजार में मिलती है तो ले सकते हैं लेकिन उसके तयार करने की विधी क्या है वो मैंने बता दी है आप चाहें तो आप कुछ भी तयार कर सकते हैं मैंती दाने के और कई प्रयोग में आपको लगाता है अद्बूत है ये मैंती दाने कहीं बार छोटे-छोटे बच्चों को कान में दर्द होता है बहुत तेज होता है और इतना देज होता है कि विचारे हो चिलताते ही होता है फिर आप दॉक्टर के पास जाएंगे वो को एक खुड़ द्रिक्र में इसमें मैंती दाना दाल के गरंगे कुप गरंगे और तोड़ी देर के और घंडा और यहां तेंपे पन we और शायद दुबारा डालने के जरुगत ही नहीं पड़ेगी और दुबारा दर्ग नहीं आएगा तो यह मैती डालने का ऐसा भी एक उप्योग और एक उप्योग बजाता हूं मैंकि लाएगा दूसरे तेल में आपके पास अगर शुद्ध नारियल का तेल है देशी घाय का घी है और शुद्ध सरसों का तील है और अगर चाहिए तो शुद्ध तिल्के तेल में भी चल जाता है अगर बच्चा थोड़ा समझदान है तो आप चाहें सीधे मैथी दाना ही कान में डालगे और पांच मिनट उसको बोलिए कान को ऐसे रखे थोड़ी देख के बाद कान को वो ऐसे करेगा तो मैथी दाना अपने आप कान से निकल जाएगा और उसके बाद दर्द भी निकलेग कान मीचे करते ही दाना निकलेगा और अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं निकला अटक वेया तो उस कान में थोड़ा दिल्बुना कोबट पानी डाल दीजिए पानी के साथ लिए और इसका एक उप्योग है पिछले 5-6 साल से ना उसका एक्सपरिमेंट कर रहा हूं ऐसे से इंआ यहां नहीं अक इसका लगत परने नहीं आते है कि नहीं है साइसव नहीं आपने का हिस्सा ये साइग कि नाख़ने उसके बाजूवाला लेकिने आगा कसे बाड़ने से Boston और वो पठ्टी आती न टेप सेलो टेप आता जिस पर पानी का असर नहीं होता वो टेप बांदेजये इधर तीजाह दाने रखिए टेप बांदेज़ये यदर रखिए टेप बांदेज़ये दोनों हाथ में जैसे आप यह बादेंगे तो 20 मिनट से लेके 40 मिनट में बहुत जिवर्जस्त मीद आ देएगा और वो सोय लागा और अच्छे से सोय लागा कच्छा मेथी लागा सीधा कच्छा मेथी का दाना नाखुन के नज़दी कोले हिस्से में पाठ चार पाठ दाने रखे ऐसे टेप से बांग दीज़े इधर भी इधर दोनों हाथ में बहुत बद्वाट नीज आते हैं और जिनको सिर्दर्द होता है आजहे में लेफ्ट हाफ और राइट हाफ जिसको माइग्रेण केते उनको भी यही बांग दीज़े तो सिर्जर्द चला जाएगा जी हम मुठे के नाखुन के दोनों साइट में हाजी अंदर की बाद दोनों आतों में करेंगे बहुत जल्दी रिसल्ट आएगा और क्या कर सकते हैं इसमें जी अगर आप इसको टेप से बागेंगे चार-पांस दिन उसमें कुछ हरकत कोई बना इस पर बस इतना ही द्यान रखिए पानी न दिरे मेंथी का दाना घीला ना जो जब तक गीला नहीं है तक तक वो काम करेंगे और इसका आप चाहें तो प्रयोग कर सकते शरीर में कहीं भी दर्द हो रहा है आप बहुत तेज दर्द हो रहा है और आपके पास कोई गोली नह पासा नहीं है और दर्द आपको कम करना तो जिस इस्तान पर भी दर्द हो रहा है वहीं पर चार्पाइटाने में ठीके रखिए और पट्सी लगा दीजिए शलोटे दस मिनट के अंदर ही दर्द चल जाए जहां भी दर्द हो रहा है